हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हमेशा Antibiotic क्यों देता है, ऐसा हमारे दिमाग में ज़रूर आता होगा। आइए हम जानते हैं कि Antibiotic क्या है, कैसे काम करता है। Antibiotic असल में एक स्पेसिफिक मेडिसिन होता है जो कि बॉडी के अंदर किसी भी प्रकार का बैक्टीरिया या वायरल इन्फेक्शन हो जाता है तो उसे कम कर देता है। Antibiotic दो टाइप से काम करता है, बैक्टीरिया के ग्रोथ को रोक देता है या बैक्टीरिया के ग्रोथ को मार देता है। Antibiotic हमारे शरीर के अंदर थ्री टाइप से ले सकते हैं। हम टैबलेट, कैप्सूल, सिरप के फॉर्म में ले सकते हैं। सेकेंड, हम टॉपिकल क्रीम, लोशन के रूप में ले सकते हैं, या थर्ड, हम डायरेक्ट इंजेक्शन के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। कभी-कभी हम इतना ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है बॉडी के अंदर कि लो डोज इस्तेमाल करने पर कम नहीं होता, तो डॉक्टर हाई डोज का सुझाव कर देता है। तो Antibiotic अलग-अलग बीमारियों के रूप में उपयोग किया जाता है, जैसे पेनिसिलिन, टेट्रासाइक्लिन, क्लिंडामाइसिन, सेफिक्सिन इत्यादि। Antibiotic की दो या पाँच दिन की डोज इसलिए दिया जाता है कि होने वाले बॉडी के अंदर इन्फेक्शन को ख़त्म कर दे। Antibiotic का प्रयोग लंबे टाइम तक नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे शरीर के अंदर इम्यूनिटी पावर को कमज़ोर कर देता है या और लीवर या किडनी जैसे होने वाली बीमारी का सामना करना। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आपको वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट करें और नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।